मेरी आवाज़ आप लोगों तक सही आ रही है तो एक बार प्लीज़ यस क्लिक कर दीजिए, राइट? हाँ, सॉरी, मैसेज कर दीजिए। तो good evening to everybody and thank you very much for joining this session. ये जो एक सेशन है बहुत ही इम्पॉर्टेंट सेशन है, मैं तो कहूँगा। क्यों ऐसा है? क्योंकि हम astrology के मल्टीपल सिस्टम की मदद से हम सिर्फ और सिर्फ फाइनेंस को समझने की कोशिश करेंगे। फाइनेंस एक ऐसी चीज़ है जो हर इंसान को बेहतर करने की इच्छा हमेशा दिमाग में रहती है। तो हम उन्हीं सूत्रों को देखने की कोशिश करेंगे कि ऐसे कौन से योग हैं, ऐसे कौन से ग्रह हैं, ऐसे कौन से घर हैं जो आपके फाइनेंशियल एबिलिटी को बढ़ाते हैं। जब हम फाइनेंशियल एबिलिटी को बढ़ाने की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं हमें एक चीज से बचाव हमेशा रखना है। अगर कुंडली में कहीं पे भी दरिद्र योग है, जो हमारा मेन टॉपिक है, उसको भी जान लेना हमें जरूरी है, क्योंकि हम उस हिसाब से अपने फाइनेंशियल मैटर को संभालें। ठीक है, कोई भी अगर फाइनेंस की नॉलेज रखता है तो मेजरली आपको यही कहेगा कि जब भी आप फाइनेंस या फाइनेंशियल मैटर को आप प्लान कर रहे हैं तो उसमें प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए और कहीं ना कहीं फाइनेंशियली जो उतार चढ़ाव है उनको भी प्रॉपर कैलकुलेट करके चलें, है ना। ये हमेशा दिमाग में रहता है। तो मैं आचार्य जॉय बनर्जी Vedic-Astro की तरफ से आप लोगों का स्वागत करता हूँ। Vedic-Astro 2015 से ऑनलाइन क्लासेस करा रहा है। जैसे कि हम मल्टीपल विधा में क्लासेस कराते हैं, हम astrology के, न्यूमरोलॉजी के और वास्तु के कोर्सेज कराते हैं, बहुत वैरायटी ऑफ कोर्सेज कराते हैं। हमारी जो वेबसाइट है vedistic.in है, उसमें जाकर भी आप कोई भी आ, कोई भी जो कोर्सेज हैं वो देख सकते हैं। आप लोगों को जो ये कोर्स आप लोग कर रहे हैं, इस कोर्स का जो एक्सेस है आप लोगों को vedistic.in में मिलेगा। प्लस हम एक टेलीग्राम ग्रुप अभी इस क्लास को ख़त्म होने के बाद आप लोगों को लिंक ड्रॉप कर देंगे, उसमें आप लोग जुड़ जाना, वहाँ पे भी आप लोगों को इसी कोर्स के वीडियोस मिलेंगे। अगर किसी मोमेंट पे आपको कोई भी सवाल आपके मन में आता है एक्सेस रिलेटेड, तो आप यहाँ पे जो मेन ग्रुप में ऐड किया गया है, जिसमें ग्रुप का नाम है पेड रिसर्च ग्रुप नंबर वन, यहाँ पे आप कोई भी अपनी प्रॉब्लम्स या टेक्निकल एक्सेस रिलेटेड इश्यूज, कोई भी आपको दिक्कत है तो वो आप लिख सकते हैं। हमारे टीम में आप देख लीजिए कि इस ग्रुप में कौन एडमिन है, उनको आप डायरेक्ट भी संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पे लिखेंगे तो हम भी आपको कांटेक्ट करके आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे। ठीक है, जो भी क्लास की रिकॉर्डिंग का एक्सेस है वो आपके पास लाइफ टाइम रहेगा। अगर बाई चांस कोई भी सेशन आपका मिस हो जाता है तो आपको लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा। ये सेशन हमने दो दिन के लिए प्लान किया है। अगर हम अगर किसी वजह से हमारे पास वन डे बफर है, अगर किसी वजह से हमें एक्सटेंड करना पड़ा तो we will extend to the next day as well. ठीक है, टू डे इनका वर्कशॉप है, लेकिन we will if required then we will go for the third day as well. तो उसकी भी तैयारी आप लोग रखना। ये सेशन जो है साढ़े सात से नौ बजे तक ये रहेगा।
जैसे ये कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, इस कोर्स का जो है कंप्लीशन सर्टिफिकेट आपको वेबसाइट से ऑटोमेटिकली इशू हो जाएगा जैसे ये क्लास कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन उसके लिए मैं यही आप लोगों को कहूँगा, ज़रूर और ज़रूर इस क्लास को प्रॉपर तरीके से आप गो थ्रू करना, आप रिकॉर्डिंग को देखना, अगर कोई डाउट्स हो आप क्यू एन ए में ये सवाल पूछ सकते हो। क्वेश्चन कैसे पढ़, मतलब आप लोग पूछ सकते हैं, तो ये मैं बता देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं जब हम क्लास कर रहे हैं, आप अपने क्वेश्चंस को, क्वेरीज को लिख लीजिए, क्योंकि जब हम हम चीज़ें पढ़ते हैं और दिमाग में कभी भी कोई क्वेश्चन आता है उसको क्लियर कर लेना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए जब हम डिलीवर कर रहे होंगे कंटेंट को, उस टाइम पे अगर आपको कोई भी ऐसी चीज़ लगती है कि हाँ ये चीज़ समझ नहीं आई या ये चीज़ पूछना चाहते हैं, तो आप उस चीज़ को एक कागज़ में लिख लीजिए, अपने कॉपी में लिख लीजिए। जब क्यू एन ए का टाइम होगा तो एक एक करके सब हैंड रेज करेंगे and we will try to answer each and every query. अगर किसी वजह से, टाइम की वजह से आपका क्वेश्चन रह जाता है, हम उसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे एंड नेक्स्ट डे हम आपकी क्वेरी को कैटर कर लेंगे, ठीक है। तो डोंट वरी, अगर आप हमारे साथ जुड़े हैं, we will help you to understand the topic as easy as possible, right? Everybody is ready? अगर रेडी हैं तो प्लीज चैट पे यस लिख दीजिए। ओके, तो कितने ऐसे लोग हैं जो एकदम नए हैं, राइट? कितने ऐसे लोग हैं जो एकदम नए हैं, very new, okay, so they will type V N, okay. Anybody who are very new, they don't know about anything about astrology, if anybody very new, okay, okay, okay. कितने लोग ऐसे हैं जिनको कुंडली देखना बिल्कुल नहीं आता? कितने लोग ऐसे हैं जिनको कुंडली देखना बिल्कुल नहीं आता, वो उनको ये नहीं पता कि कुंडली कैसी होती है, ठीक है। आई लिख दीजिए जिसको बिल्कुल नहीं पता कि कुंडली कैसे देखी जाती है, कुंडली क्या होती है, उसको ये नहीं पता। If anybody, so that I understand the level, I will start with that particular level only, right? Okay, great. So it is a good news that we have the people who already have knowledge about some astrology. और इसमें आपको ये चीज़ दिमाग में बिल्कुल नहीं रखना कि मुझे वैदिक ज्योतिष आता है, मुझे लाल किताब आता है, मुझे KP आता है, ठीक है। astrology जब आप करते हैं, हमेशा मैं ये कहता हूं कि किसी भी astrology से दूसरे astrology को आप मर्ज मत करिए। लेकिन जब हम प्रेडिक्शन करने की कोशिश करते हैं तो कहीं ना कहीं एक दूसरे सिस्टम से हमें मदद लेने से फायदा होता है। But there is a thin line, there is a thin line कि कहाँ पे आपको किस तरह से देखना है, किस तरह से नहीं देखना। दोनों लॉ को मिक्स नहीं करते हुए अगर आप बढ़िया तरीके से प्रेडिक्शन कर रहे हैं, so that is very good, ठीक है। तो हम तीन सिस्टम को आज पहले समझ लेते हैं कि वैदिक क्या है, लाल किताब क्या है और KP क्या है। इनके बेसिक थंब रूल्स हैं, उस थंब रूल को हमें फॉलो करना है। बाकी योग मैं बताता जाऊंगा, आप लोग जोड़ते जाएंगे, राइट। तो सबसे पहले हम तीनों पद्धतियों के बेसिक थंब रूल को समझेंगे, ठीक है।
बेसिक थंब रूल को। बेसिक थंब रूल में मतलब हम सिर्फ चार्ट को देखेंगे, चार्ट कैसे दिखता है और इसमें क्या रूल फॉलो होता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं वैदिक को आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ, ऑल्दो कई लोगों को पता है, लेकिन मैं क्विकली गो थ्रू करूंगा ताकि जो नए हैं उनको भी चीज़ें समझ में आ जाए। तो मेरा स्क्रीन अभी आप लोगों को दिखेगा and I am opening a black board, ठीक है। तो कई लोगों को स्कूल की याद आ रही होगी ब्लैक बोर्ड देखकर, है ना। तो यहाँ पे कोई चांस नहीं है कि आप लोग बंक मार सके, लेकिन we need to go ahead and complete this session. चलिए, तो जब भी हम बात करते हैं ज्योतिष की, ठीक है, ज्योतिष में कई विधा है, तो हम इसमें फाइनेंस की बात कर रहे हैं, लेकिन हम सबसे पहले बात ये करेंगे, चाहे फाइनेंस हो या कुछ भी हो, ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए कि कुंडली देखी कैसे जाती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो यूज करेंगे the style will be North Indian chart style, ठीक है, नॉर्थ इंडियन चार्ट स्टाइल, जिसको हम डायमंड चार्ट भी कहते हैं, ठीक है। जो ये डायमंड चार्ट होता है इसको हम एंटी क्लॉकवाइज देखते हैं, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी को अगर आप देखोगे तो घड़ी इस डायरेक्शन में चलती है और ये कुंडली जो है एंटी क्लॉकवाइज मतलब क्लॉक के ठीक विपरीत डायरेक्शन में चलती है, ठीक है। अगर मैं इसको लिखूं यहाँ पे, ये नंबर वन हाउस होता है, ये टू होता है, ये थ्री होता है, ये फोर होता है, ठीक है, ये फाइव होता है, ये सिक्स होता है, सेवन, एट, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, ठीक है। इस तरह से ये हाउसेज होते हैं। So we have twelve houses, ठीक है, वी हैव ट्वेल्व राशि। हमारे पास बारह राशि हैं, हमारे पास बारह भाव हैं, ठीक है। इस हाउसेस को भाव भी बोला जाता है। Now what is the meaning of bhava? इसको मैं डिटेल में नहीं समझाऊंगा, जस्ट मैं आपको एक चीज बहुत ही सिंपल बताने की कोशिश करूंगा। The meaning of bhava means expression. The meaning of bhava means expression. मतलब अगर मैं आज आपको देख रहा हूं तो ऐसे स्टेज पे आप खुश हैं, आप गुस्से में हैं, है ना, आप दुखी तो नहीं है, तो I will able to gauge it with the help of expressions. तो राशि या भाव, है ना, राशि का मतलब है it is a collection of stars. राशि का मतलब है it is a collection of stars. भावा का मतलब इट इज अ हाउस और it is a section where it is giving some expressions, है ना, एक भाव देता है। तो हर भाव कुछ ना कुछ कहता है, ठीक है। उस पर उतने डिटेल में हम नहीं जाएंगे क्योंकि वो फिर टॉपिक जो है बहुत बड़ा हो जाएगा। तो हमारे पास बारह भाव हैं, बारह राशि है, ठीक है। अब अगर हम बात करें, क्या KP में, लाल किताब में और वैदिक में क्या ये सिमिलर है, तो हम बोलेंगे यस।
ठीक है, तीनों में ही ये सिमिलर है। हमारे पास बारह भाव हैं, बारह राशि हैं और नौ ग्रह हैं, नाइन प्लैनेट्स हैं, नाइन प्लैनेट्स हैं। ओके, ये तीनों चीजें KP में, वैदिक में, लाल किताब में सिमिलर है। ओके, अब इसमें क्या डिफरेंस है जो हमें ध्यान रखना है। वैदिक की अगर हम बात करें, वैदिक में जो कुंडली बनेगी उसमें हम मेजरली यूज करेंगे राशि कुंडली। जब भी आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज करेंगे, any software you are using, in that case you will able to see a chart which is called rashi chart. So in Vedic we are going to use rashi chart. ठीक है, वैदिक में हम प्रेफरेंस देंगे राशि चार्ट को। Now when we talk about KP, so in that case we will use two charts. ठीक है, एक चार्ट को बोला जाता है राशि चार्ट, एक चार्ट को बोला जाता है भावा chart. Now what is the difference between both charts? KP में राशि चार्ट में जो ग्रह होंगे सिमिलर टू वैदिक चार्ट होंगे, सिमिलर टू वैदिक चार्ट होंगे, but bhava is a little bit different. Why it is different? KP ये मानता है, KP ये मानता है, मान लेते हैं एक इंसान एक जगह जन्म लेता है, ठीक है, एक ही तारीख को मान लेते हैं कोई कोलकाता में जन्म लेता है और कोई इंसान मुंबई में जन्म लेता है, फॉर एग्जाम्पल। तो ऐसे केस में यहां पे KP में एक डिवीजन किया जाता है जिसे कहते हैं प्लेसिडस डिवीजन। अब now what is the meaning of Placidus division? साधारण भाषा में आप ये समझें कि मान लेते हैं एक कमरे में मैं बैठा हूं और आप लोग बैठे हैं। मैं जो चीज देख पा रहा हूं जिस डायमेंशन में, क्या आप उसी डायमेंशन में चीजों को देख पाएंगे? नहीं। It will be different as you are sitting in a different position in the room. आप अगर अलग जगह बैठे हैं, मैं अगर अलग जगह बैठा हूं, दोनों ही अगर एक ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं, दोनों का दोनों को अलग-अलग डायमेंशन से दिखेगा। ये पॉइंट समझ रहे हैं सारे? तो KP उस पॉइंट को बहुत इंपॉर्टेंट देता है, इंपॉर्टेंस देता है, जिस वजह से उस डिवीजन मेथड को यूज करके एक चार्ट बनता है जिसे बोलते हैं bhava chart. But Vedic also have a bhava chart, but वो भावा चार्ट अलग कॉन्सेप्ट से बनाया जाता है, but KP has a different calculation of creating a bhava chart. तो KP में दो चार्ट होते हैं, एक राशि चार्ट, एक भावा चार्ट, ठीक है। और वैदिक की अगर हम बात करें, वैदिक में एक चार्ट है जो राशि चार्ट है, ठीक है। यहां तक सबको क्लियर है? ठीक है, ओके।
अब आ जाते हैं लाल किताब में। अब लाल किताब में यहां पे जो कुंडली बनेगी, यहां पे सिर्फ और सिर्फ एक ही कुंडली है जिसको आप राशि कुंडली कहते हैं, ठीक है, जिसको आप राशि कुंडली कहते हैं, ठीक है। अब लाल किताब में कुंडली बनती कैसे है, अब उसको थोड़ा समझ लेते हैं। कोई भी हमारे साथ हैं जिनको अपनी राशि चार्ट पता है और वो स्पष्ट तरीके से अपनी राशि चार्ट बता सकते हैं तो वो हैंड रेज करें, ठीक है। जिनको अपनी राशि कुंडली पता है और वो सबके सामने अपनी राशि कुंडली शेयर कर सकते हैं तो वो हैंड रेज करें। So will try to show and, ठीक है। चलो संजय जी नए हैं तो उनको एक बार हम चांस देते हैं, और ये क्योंकि अपने चार्ट से लोगों को ज़्यादा बढ़िया समझ आता है तो एक एक करके हम सबके लेने की कोशिश करेंगे। ठीक है सर, बताइए।
सर मेरा सीधा पांचवें घर में, पांचवें भाव में
नहीं पूरा आप बताइए, लगन बताइए पहले, आपका लगन कौन सा है?
लगन, लगन मेरा छठी राशि है,
नंबर 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5।
नंबर सिक्स।
ठीक है जी।
सर पांचवें, अ, पांचवें भाव में मेरा जुपिटर एंड Saturn.
जी।
छठे भाव में चंद्रमा और केतु।
जी।
अ, नवम भाव में वेनस।
जी।
दसम में Sun and Mercury.
Sun and Mercury, okay.
और, और बारहवें भाव में sir Mars and Rahu.
Mars and Rahu, ठीक है। अब ये इनकी क्या बन गई, वैदिक कुंडली बन गई, ठीक है। अब आप लोगों को ये ध्यान देना है, ये क्या बना, वैदिक कुंडली। अब इस वैदिक कुंडली से हमें लाल किताब कुंडली बनानी है। कैसे बनेगा, बहुत ही सिंपल है। लाल किताब में हमें राशि को महत्व नहीं देना, यहाँ पे सीधा 1 लिख देना है, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। बाकी ग्रह जैसे राशि चार्ट में है वैसे का वैसे ही बिठा देना है और कोई चेंज नहीं करना। यहाँ पे जुपिटर Saturn है तो यहाँ पे लिखेंगे जुपिटर एंड Saturn. यहाँ पे मून केतु है तो लिख देंगे मून एंड केतु। यहाँ पे वीनस है तो वीनस लिख देंगे। यहाँ पे सन एंड मरकरी है तो सन एंड मरकरी लिख देंगे। यहाँ पे मार्स एंड राहु है तो मार्स एंड राहु लिख देंगे। तो इनकी लाल किताब कुंडली बन गई।
ठीक है, तो अब हमारे पास या जितने भी लोग हैं उन सबको जो है वैदिक कुंडली, KP कुंडली और लाल किताब कुंडली तीनों ही समझ आ गई कैसे होता है क्या होता है, राइट? यस नो में आंसर करें प्लीज। अभी हमारे पास हमें यह पता चल गया कि लाल किताब कुंडली कैसे बनती है, KP कुंडली क्या होती है, और हमारे पास हमें यह पता चल गया कि हम्म वेरी गुड, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इससे आगे बढ़ना है, अब हमें सूत्रों को समझना है, अब हमें अंडरस्टैंडिंग समझनी है कि कैसे हम फाइनेंस की बात करें। जब हम फाइनेंस की बात करते हैं, अब थोड़ा फाइनेंस को हम समझ लेते हैं, फाइनेंस होता क्या है और ज्योतिष में कौन से घर से फाइनेंस को देखा जाता है, ठीक है। अभी मैं स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आप लोगों को तीनों पद्धति को लेके चल रहा हूं और उसके बाद फिर एक एक पद्धति पे आ जाएंगे, ताकि जब हम सूत्र की बात करेंगे, ठीक है। जब भी हम फाइनेंस की बात करते हैं, फाइनेंस, अब मैं अगर आप लोगों से पूछूं what is the meaning of finance, आपके लिए फाइनेंस का मतलब क्या है? चलिए पहले मैं आप लोगों से थोड़ा सुन लेता हूं ताकि मुझे डिलीवरी करने में, कंटेंट डिलीवर करने में बेटर अंडरस्टैंडिंग हो। तो what do what do you understand by finance, आपके लिए फाइनेंस क्या है? चलिए हैंड रेज करके बता सकते हैं, शर्माने की कोई बात नहीं है जी।
Wealth, assets, money.
Okay ठीक है
थोड़ा लेट ज्वाइन करी। मनी जी मनी वेल्थ और लिक्विड कैश
जी जी कोई बात नहीं। मनी, ओके ओके ठीक है जी
जो हमारी हाँ जरूरत की चीजों को खरीदने के लिए जो भी चीज एफर्ट लगते हैं वो चीज।
जी जी ओके बिल्कुल ठीक।
जी।
और बताइए Rajat ji.
Sir wealth, asset, money, property, liquidity.
Okay okay बिल्कुल ठीक। Anyone else? Everybody agrees to this? चलिए अब मैं आपको ना कुछ चीजें ध्यान से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, बड़े ध्यान से समझना और सुनना। पहले समझ, सोचो कि एक स्टोरी सुन रहे हो आप, ठीक है, astrology नहीं सीख रहे, इस तरह से सुनना, ठीक है। जिसको पता होगा वही हैंड रेज करके मेरे को आंसर करेगा। माता लक्ष्मी की उत्पत्ति कहां से हुई, बताएं। माता लक्ष्मी की उत्पत्ति कहां से हुई?
जी मंजू जी बताएं।
तो मंथन से, जब उन्होंने सागर मंथन किया था, जब लक्ष्मी जी उत्पन्न हुई।
हाँ जी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही। ओके ओके ठीक है।
Same answer sir, सागर से।
Anybody same answer, right right,
Sir same sir same answer है। सेम आंसर है।
same answer है, ठीक। तो इसका मतलब आप सबको पता है कि लक्ष्मी जी की उत्पत्ति कहाँ से हुई, राइट? चलिए वेरी गुड। चलिए मैं अब म्यूट कर देता हूँ। अब आप समझो, मैंने जब आप लोगों ने फाइनेंस की बात करी, आपने वेल्थ बोला, आपने बोला ये बोला वो बोला, लेकिन मैंने माता लक्ष्मी का नाम लिया है ना। क्यों? Because it is originator of finance. Mata Lakshmi is a originator of finance. Vedic Jyotish is always associated with stories. It is always associated with devatas. It is scientific, but it is always associated with devatas. मंथन में क्या हुआ था अगर आप देखें या पढ़ें या सुने तो वहां पे विष्णु जी ने एक अवतार लिया था। पता है कौन सा अवतार? एनीबॉडी? चैट पे बता दीजिए, चलो बार बार अनम्यूट करने में वो था, चैट पे बता दीजिए। विष्णु जी ने मंथन के वक्त एक अवतार लिया था। <laughs> मोहिनी लेटर स्टेज, उससे पहले। हम्म, देवाशीष जी एब्सोल्युटली करेक्ट। एक कछुए के रूप में, है ना, कूर्म अवतार कहते हैं, टॉर्टोइज कहते हैं, है ना, उनके रूप में उन्होंने पूरा जो पत्थर था उसको अपने पहाड़ जो था, पहाड़ है ना, पहाड़ को अपने पीठ पे रखा और उस पहाड़ को मोमेंटम में लाने के लिए उन्होंने अपना ही शेषनाग दिया, है ना, शेषनाग दिया। तो क्या हुआ, एक तरफ देवता और एक तरफ राक्षसगण, दोनों ने उसको खींचना शुरू किया, है ना। तो क्या फॉर्म हुआ? चर्निंग। क्या फॉर्म हुआ? चर्निंग। ठीक है, कुंडली के अंदर पता है कौन सा घर चर्निंग का है? Anybody? There are two houses which shows churning. Any guesses?
हम्म,
एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस।
नहीं, second house and seventh house. देखो आप लोग अगर आए हो, मैं नॉलेज आपको गहराई वाली दूँगा। शुक्र देवता को माता लक्ष्मी से जोड़ा गया है। शुक्र देवता को माता लक्ष्मी से जोड़ा गया है। Okay Nagesh Shetty ji, okay very nice, seven and two, absolutely correct, बिल्कुल सही। शुक्र देवता को माता लक्ष्मी से जोड़ा गया है। वास्तु अगर करते हैं, एस्ट्रो वास्तु अगर करते हैं, तो सेकंड हाउस को हम चर्निंग बोलते हैं। वो कौन सा डायरेक्शन लेता है? North west. Vastu experts confirm करना, north west, correct. North west में कोई भी चीज रख दो, सेल होनी शुरू हो जाएगी। कही करते हैं ना, that is the house of Venus, second house. Now Venus का दूसरा हाउस कौन सा है? सेवेंथ। काउंट करेंगे तो वन से लेकर सेवन चले जाएँगे। That is also a churning house. तो अगर हम मंथन में देखें, मंथन में क्या है? मंथन में हमने चर्निंग को दिया है ना, एक तरफ घिसा गया, और उसके बाद सबसे पहले तो विष निकला, और बाद में जो है धीरे धीरे चीजों की उत्पत्ति हुई जिसमें लक्ष्मी जी आई। तो शुक्र को लक्ष्मी जी से जोड़ा गया, पहला पॉइंट। कालपुरुषी कुंडली में दूसरा घर लक्ष्मी जी का है। अब इसमें मैं चीजों को ना मिक्स करके बता रहा हूं, इसमें वैदिक भी है, लाल किताब भी है और KP भी है, सब कुछ मिक्स करके एक साथ बता रहा हूं, ठीक है, चीज को समझना आप। सातवें घर को बोला गया है चक्की, लाल किताब। सातवें घर को बोला गया है चक्की, लाल किताब में। उस घर के मालिक दो हैं सातवें घर के, एक है बुध, एक है शुक्र। शुक्र है जमीन, बुध है आकाश या आसमान। उस घर में, सातवें घर में, मैं थोड़ा कुंडली बना के बताता हूं तो आप लोगों को ज्यादा समझ आएगा, नहीं समझ आ रहा होगा तो मेरे को आप लोग रोकना या एंड्रेस करके पूछ लेना, लेकिन बहुत इजी तरीके से मैं बता, बताने की कोशिश कर रहा हूं।
दूसरा घर भी शुक्र का, सातवां घर भी शुक्र का। ये वैदिक है, ये KP है। लाल किताब कहता है सातवें घर में दो मालिक हैं जी। लाल किताब कहता है सातवें घर में दो मालिक हैं, एक है बुध, एक है शुक्र। और सातवें घर को बोला गया है चक्की। चक्की, चक्की क्या होता है भाई? अब आप बताओ, जब आपको खाना खाना होता है तो पहले के जमाने में रोज ही जो है चक्की से पीस के आटा बना के फिर खाना खाते थे, है ना। तो चा जो ये है जीवन एक चक्की की तरह है, ठीक है। बुध शुक्र हो गया जमीन, बुध हो गया आसमान। अब मुझे बताएं, सातवीं राशि में कौन सा ग्रह उच्च का? चैट पे बताइए, वैसे तो मैंने लिख दिया लेकिन फिर भी। रीटा जी ओके ओके। उच्च का शनि है जी सातवें घर में, यहां पे शनि उच्च का, सातवें घर में शनि उच्च का। शनि है पहाड़। मंथन में क्या था? पहाड़। इस दुनिया में कितने लोगों ने ये बोलते हुए सुना है, हम मेहनत करेंगे हमारी ये जमीन ही, ये मिट्टी ही सोना देगी। कितने लोगों ने सुना है ये चीज? क्या ये मिट्टी सोना पैदा करती है? क्या करती है? तभी तो बोलते हैं। तो that means Venus has the capability to give the wealth. अगर हम जयपुर की तरफ जाएं, राजस्थान की तरफ जाएं, वहां पे आज की डेट में भी खोदने पे पता नहीं कहाँ मटका निकल आए जिसमें सोना जेवरात भरा हो, है ना। तो पहले जमाने में तिजोरी कहाँ होती थी लोगों की? जमीन के नीचे मटके में डाल देते। मटका किसका? बुध का। वेल्थ कौन? शुक्र। ठीक है, तो सातवां घर उच्च है शनि, पहाड़। मंथन में मैं दस चीजें जोड़ रहा हूं एक साथ समझाने की, चीजों को बहुत बढ़िया तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से समझना, इंटरेस्ट बढ़ेगा आप लोगों का। शुक्र के दो भाग हैं। शुक्र को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि वो पैसे के ओरिजिनेटर हैं, माता लक्ष्मी से कनेक्टेड है। दो भाग हैं, राहु और केतु।
जब राहु केतु और शनि मिल जाएं तो एक नाग संपूर्ण रूप में आ जाता है। This is the head of snake, this is the tail of snake and this is the poison of snake, which is again coming in the manthan. Point समझ रहे? पैसे की एक से बढ़कर एक चीज आई। अगर आप देखेंगे इस मंथन में जो जो चीजें आई वो सारी ही इन सारे ग्रहों की, और किसी की नहीं है, और किसी की नहीं है। कभी आपने सोचा नहीं होगा ये चीज। कोई भी एक चीज बताएं, दो तीन चीजें मैं बता देता हूं जो मेरे को याद है, सारी तो याद नहीं है मेरे को भी। सबसे पहले कल्प वृक्ष क्या देता है वो? चैट पे बताइए क्या देता है, जल्दी से चैट पे बताएं क्या देता है, आपको क्या लगता है? Fulfil your wishes, absolutely correct. Budh का है वो। ऐरावत किसका है? राहु का, हाथी। ऐरावत उसका है ना, इंद्र ने लिया। जो जो चीजें निकली, पॉइजन किसका? शनि का। शनि की समस्याएं आएंगी, कौन तारेंगे? शिव ही तारेंगे, क्योंकि शिव ने जहर को अपने शरीर में, गले में धारण किया। गला किसका? गर्दन बृहस्पति की।